तो सिद्धि स्थान का पहला अध्याय है हमारा kalpana siddhi, इंपॉर्टेंट है चैप्टर। इसमें आप देखिए ये जो तीन, चार और पांच नंबर श्लोक दिया गया है, इसमें अग्निवेश हैं जो उन्होंने अपने जो गुरु हैं उनसे क्या की क्वेश्चनिंग की है। बारह क्वेश्चन उन्होंने उनसे पूछे हैं। तो ये चैप्टर आंसर फॉर्म में, वैसे तो ये पूरी संहिता ही ऐसे है, ये जो अग्निवेश है वो अपने शिष्य जो गुरु हैं उनसे पूछ रहे हैं और जो गुरु है वो अपने शिष्य को बता रहे हैं, तो इसी फॉर्म में ये पूरी संहिता है। यहाँ पे इस चैप्टर में स्पेसिफिकली बारह क्वेश्चन पूछे गए हैं। आप देखिए अब छह नंबर श्लोक, सिक्स नंबर श्लोक, यहाँ पे क्या बोला है, प्रथम प्रश्न का उत्तर है इसमें। तो त्रयावरम सप्तदिनम परम तु स्निग्धो नरः स्वेदितव्य उक्तः नातः परम स्नेहम आदिशन्ति सातमी भवेत सप्त दिनात् परम तु। तो सातमी भवेत सप्त दिनात् परम तु को आपने हाईलाइट किया इतने को। क्या यहाँ पे कहा गया है कि मिनिमम और मैक्सिमम आपको कितने दिन तक स्नेहन करना चाहिए, तो मिनिमम आपको तीन दिन तक और मैक्सिमम सात दिन तक जो है वो स्नेहन करना चाहिए। फिर बाद में स्वेदन करें सात दिन के बाद। क्यों? क्योंकि अगर आप सात दिन से ज्यादा किसी में स्नेहन करते हो तो वो सात में हो जाता है उसे, ठीक है। सात दिन तक कोई भी चीज आप यूज कर रहे हो तो सात में हो जाती है, फिर वो अपना वैसा वाला एक्शन जो उसे करना चाहिए परफॉर्म वो नहीं करती, सात में हो जाती है। नेक्स्ट आता है हमारा सात नंबर श्लोक। सेवन नंबर श्लोक में स्नेहन के लाभ क्या हैं, बेनिफिट्स क्या हैं स्नेहन के। स्नेहो अनिलम हंति, अनिल वायु को नष्ट कर रही है। मृदु करोति देहम, देह को मृदु बनाती है। मला नाम विनिहंति संगम, और जो मलों का संग है, रुकावट जो है उसमें उसको दूर करने वाला होता है स्नेहन। नेक्स्ट है फिर स्नेहन पूर्वक स्वेदन से लाभ, जिसका पहले स्नेहन कर दिया फिर उसके स्वेदन से क्या लाभ होंगे। स्निग्धस्य सूक्ष्म सूक्ष्मेषु अयनेषु लीनम स्वेदस्तु, हाईलाइट करना, दोषम नयति द्रवत्वम, यानी जो दोष होते हैं वो क्या हो जाते हैं, लिक्विफाई हो जाते हैं जब आप स्वेदन करते हो उसे, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है स्वेदन से क्या होगा। नेक्स्ट है हमारा आठ नंबर श्लोक। <clears throat> इसमें आप हिंदी में ही देख सकते हैं, वमन कर्म कराने का उत्क्लेश आवश्यक, मतलब उससे पहले उत्क्लेश जरूर कराते हैं। आप किसी को जब वमन करा, वमन जो मेन प्रोसीजर कराया जाता है वो कफ को निकालने के लिए ना। तो कफ क्या है, आप किसी, किसी व्यक्ति में कफ बढ़ा हुआ है तो वो चीज अच्छे से वमन में तब निकलेगी जब ज्यादा अमाउंट में होगी, ऐसा करके कहा गया। तो क्या करते हैं एक दिन पहले, क्योंकि अगले दिन वमन तो कराना ही है ना, कफ को तो निकालना ही है हमने, प्रकोपित हुए कफ को, बढ़े हुए कफ को, तो एक दिन पहले उसको कफ उत्क्लेशित आहार देते हैं ताकि जो वमन हो वो सम्यक हो, अच्छे से प्रधान शुद्धि, मध्यम यावत जैसी भी उनको शुद्धि होनी है, सम्यक शुद्धि होनी चाहिए। तो इसके लिए पहले कफ उत्क्लेशित आहार दिया जाता है। तो आप देखिए वमन करने योग्य व्यक्तियों में एक दिन पहले ग्राम्य, जलीय या आनूप जो पशु पक्षी हैं उनके मांस और मांस रस के साथ दुग्ध का प्रयोग करा के कफ का उत्क्लेशित कराया जाता है। ये वमन की बात इन्होंने कही। फिर आता है विरेचन। विरेचन करने वाले योग्य व्यक्तियों में जांगल पशुओं के मांस रस स्निग्ध यूष के साथ तो दिया, लेकिन जो कफ को न बढ़ाने वाला, ये हाईलाइट करना, कफ को न बढ़ाने वाला हो ऐसा देना चाहिए। मतलब कफ अगर बढ़ गया तो वो वमन ही करा देगा ना पेशेंट को, आप औषधि दोगे तो। विरेचन के लिए कफ कम होना चाहिए, वमन के लिए आपको उभारना होता है, उसको बढ़ाना होता है। नेक्स्ट आता है नौ नंबर श्लोक में आप हाईलाइट कर लीजिए, श्लेष्मोत्तरम छर्द्यति ही अदुखम, यानी अगर श्लेष्मोत्तर है, कफ प्रधान है, छर्द्यति, उसको वमन होगा अदुख, बिना किसी दुख के, यानी सिंपली आराम से उसको जो है वो क्या हो जाता है, वमन हो जाता है अगर उसका कफ बढ़ा हुआ है। विरेच्यते मंद कफस्तु सम्यक, विरेचन कब सम्यक होगा, जब कफ मंद होता है उस व्यक्ति का। तो श्लेष्मोत्तरम छर्द्यति अदुखम विरेच्यते मंद कफ कफस्तु सम्यक। नेक्स्ट लाइन, नेक्स्ट पेज पे देखिए आप, अध कफे अल्पे वमने विरेच्यते विरेचनम वृद्धे कफे तथो ऊर्ध्वम, यानी अगर वमन जो प्रोसीजर आप करा रहे हो उसमें आपने कफ को अच्छे से उभारा ही नहीं है, कफ कम है, तो वो वमन क्या करेगा, विरेचन करा देगा पेशेंट को। और विरेचन वाले पेशेंट में अगर कफ बढ़ा हुआ है तब वो उसको वमन करा देता है। दोनों उल्टी चीजें हो जाएंगी, जैसे समझ रहे हैं ना, आपकी जो वमन है उसमें आपका कफ बड़ा होना चाहिए, लेकिन अगर वो नहीं बढ़ पाया सपोज, तो विरेचन करा देगा फिर पेशेंट को वो। और विरेचन में मंद होना चाहिए कफ, मंद ना होके आपने उत्क्लेशित कर दिया तो फिर वो वमन के थ्रू बाहर निकलेगा। <clears throat> नेक्स्ट आता है हमारा ग्यारह नंबर श्लोक को आप हाईलाइट कर सकते हैं। पेया विलेपिम अकृतम कृतम च यूषम रसम त्रिद्वि अथ एकश्च क्रमेण सेवेत विशुद्ध काय प्रधान मध्यम अवर शुद्धि शुद्ध। तो ये संसर्जन क्रम के बारे में बोला। चार चीजें हमारी होती हैं, पेया, विलेपी, यूष और मांसरस। इनको तीन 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 मतलब अन्न काल तक, दो दो अन्न काल तक, एक एक अन्न काल तक लेना चाहिए।
कैसे? क्रमेण सेवित, क्रम से, कैसे? प्रधान मध्यम अवर शुद्धि शुद्ध। प्रधान शुद्धि में आप क्या करोगे? पेया पेशेंट को तीन बार दोगे, तीन अन्न काल तक देते हो। फिर विलेपी उसको तीन अन्न काल तक देते हो, यूष तीन अन्न काल तक देना है तो एक आ, एक बार हम अकृत दे देते हैं, दो बार कृत दे देते हैं। इसी तरह मांस रस भी आपको तीन बार देना है तो अकृत मांस रस एक बार, कृत दो बार, ऐसे। फिर मध्यम शुद्धि में सारी जो है वो मध्यम शुद्धि में द्वि दो बार देनी है, पेया भी विलेपी भी, यूष भी दो बार देना है तो दोनों तरह का यूष देंगे एक एक बार, एक बार कृत एक बार अकृत। इसी तरह मांस रस भी एक बार कृत एक बार अकृत, ऐसे। और अवर शुद्धि में जो है वो एक एक बार देनी है सारी चीजें, तो पेया एक बार, विलेपी एक बार, यूष भी और मांस रस भी। तो यूष में फिर हम कृत ही डायरेक्ट यूज करते हैं और मांस रस में भी कृत ही यूज करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा है जो संसर्जन क्रम है उसके बारे में। फिर टोटल अन्न काल अगर आप गिनो कितने हो जाते हैं हमारे प्रधान मध्यम और अवर शुद्धि में टोटल अन्न काल होते हैं हमारे प्रधान में बारह, मध्यम में आठ और अवर में चार। और डेज के कितने काउंट होते हैं, सात दिन, पांच दिन और तीन दिन। तो ये दिन आपको याद हो सेवन फाइव थ्री और अन्नकाल बारह आठ और चार, इस तरीके से। बारह नंबर श्लोक में अब पहले संसर्जन क्रम बता दिया क्या होता है, अब उसका बता रहे हैं क्या बेनिफिट है, संसर्जन क्रम क्यों कराते हैं हम पेशेंट को। यथा अणु अग्निर तृण गोम्याद्य संदुक्ष्यमाणो भवति क्रमेण, जैसे अणु अग्नि बहुत कम अग्नि हो उस पे आप तृण या गोम्याद्य थोड़े थोड़े डालते हैं तो संदुक्ष्यमाणो बढ़ने लगती है ना, वो बढ़ जाती है अच्छे से। महान स्थिर सर्वपचस्तथैव, महान हो जाती है, बहुत ज्यादा बढ़ जाती है स्थिर और सभी चीजों को पचाने में समर्थ, मतलब और आसपास की अब बड़ी चीजों को भी पाक कर देती है। शुद्धस्य पेय आदि भीर अंत्य अग्नि, इसी तरीके से पेय आदि से जो अंतर अग्नि है, जो शरीर शुद्ध हुआ है उसमें जो अंतर अग्नि है वो पेय आदि से ऐसे ही बढ़ती है, ऐसा बोला। यानी वमन विरेचन से जो अग्नि कम हो गई थी आप उस पे क्या करते हो, हल्की चीजें डालते हो, ठीक है, यानी पेया विलेपी आदि पेशेंट को देते हो जिससे वो वो पिएगा और उसकी जठराग्नि बढ़ जाएगी, महान हो जाएगी, स्थिर हो जाएगी और सभी चीजों को पचाने वाली हो जाती है। नेक्स्ट है हमारा थर्टीन और फोर्टीन नंबर श्लोक। जघन्य मध्यम प्रवरे तु वेगास चत्वारि इष्टः वमने षट और अष्टौ। आपको पता है वमन के जो वेग होते हैं हमारे प्रवर और मध्यम और अवर कितने होते हैं, आठ, छह और चार, इस तरीके से आप पढ़ते हो। यानी प्रवर शुद्धि में आठ है, मध्यम में छह और अवर यानी जघन्य में है चार।
फिर इसी तरह विरेचन में कितने होते हैं, दशेव ते द्वि त्रिणा विरेके। विरेचन में हमारा तीस, बीस और दस मैक्सिमम, यानी प्रवर शुद्धि में तीस वेग आएंगे, फिर बीस वेग आएंगे और फिर दस वेग आते हैं। प्रस्था तथा द्वि त्रि चतुर्गुण है। और विरेचन में जब हम दोषों का मान काउंट करते हैं प्रस्थ में तो कितना होता है, द्वि ति चतुर, दो प्रस्थ, तीन प्रस्थ और चार प्रस्थ। मतलब हीन शुद्धि है तो दो प्रस्थ, मध्यम शुद्धि में तीन और उत्तम शुद्धि में चार प्रस्थ दोष निकलते हैं। <clears throat> Next line में हाईलाइट कर लीजिएगा, पित्तांतम इष्टम वमनम विरेकार्ध अध विरेकार्ध कफांतम च विरेकमाहु। इसमें क्या बोला, जो वमन है वो पित्तांत श्रेष्ठ होता है और विरेकाद अर्धम, विरेचन का आधा होता है। मतलब दोषों का जो प्रमाण निकलता है विरेचन में उसका आधा वमन में निकलता है। तो कितना निकलेगा, एक, डेढ़ और दो। मतलब हीन शुद्धि है तो वमन में दोषों का मान एक प्रस्थ निकलेगा, मध्यम में डेढ़ निकलेगा और मैक्सिमम यानी प्रधान शुद्धि में दो प्रस्थ जो है वो मान निकलता है। और कफांतम च विरेकम आहु, कफांत विरेचन श्रेष्ठ है, पितांत वमन श्रेष्ठ है। इसमें कंफ्यूजन ना हो आपको। देखिए जो वमन होता है हमारा वो आप कराते हो कफ के लिए, तो कफ पहले निकलना चाहिए ना, क्योंकि उसके लिए तो मेन प्रोसीजर है ये। तो लास्ट में पित्त निकल जाता है, पहले वम, वमन में कफ निकल जाएगा तो बाद में ऑब्वियस सी बात है पित्त ही निकलेगा। इसी तरह विरेचन की बात करें तो विरेचन कराया जाता है पित्त के लिए मेन, तो पित्त पहले निकलेगा फिर बाद में कफ निकलता है, तो कफांत विरेचन श्रेष्ठ है। नेक्स्ट आता है हमारा द्वित्रान सविटकान अपनीय वेगान मय विरेक वमने तु पीतम। आपको काउंट करने कब से स्टार्ट करने हैं वेग पेशेंट के, विरेचन के लिए बोला द्वित्रान सविटक अपनीय, यानी विरेचन में जब दो या तीन मल के वेग निकल जाएं पेशेंट को, फिर उस द्रव्य का मान आपने काउंट करना स्टार्ट करना है। और वमन में जितनी मात्रा में औषध लिया है उसने, वमने तु पीतम, जो औषधि आपने सुबह पेशेंट को पिलाई होगी वो जब निकल जाए तब से आपने वमन का वेग जो है वो काउंट करना स्टार्ट करना होता है। नेक्स्ट है हमारा पंद्रह नंबर श्लोक में क्रमात, ये हाईलाइट करना, क्रमात कफ पित्त अथ अनिलश्च। क्रम याद रखना है आपको, वमन है जो उसमें क्या क्रम से दोष निकलता है, तो सबसे पहले कफ निकलता है, फिर पित्त और अनिलश्च। यस्य सेति सम्यक वमित सइष्ट हृदय पार्श्व मूर्धेन्द्रिय मार्ग शुद्धो तथा लघुत्वे अपि च लक्ष्यमाणे। इन इन पार्ट्स में जब वो लघुता होगी, शुद्धि होगी इनकी, ये हमारे वमन के लक्षण है सम्यक।
फिर है सिक्सटीन नंबर श्लोक में देखिए, दुष्छर्दित, अगर वमन का अयोग हो यानी हीन योग है तो क्या होता है, स्फोट स्फोटकः कोठ कंडु हृदय हृता अविशुद्धि गुरुगात्रताम च, गुरुगात्रता होती है, शुद्धि लगती नहीं है, और स्फोट यानी स्किन डिजीज हो जाती है अगर वमन का हीन योग होता है। फिर आता है वमन के अतियोग में क्या होगा, तृष्णा मोह मूर्छा अनिल कोप को हाईलाइट कर लीजिए, वात का प्रकोप, निद्रा बल हानि, ये सब की लॉस हो जाएगा ये ऐसा। नेक्स्ट है सेवनटीन नंबर श्लोक में आप हाईलाइट करना, श्रोतो विशुद्धि इंद्रिय संप्रसादो लघुत्वम ऊर्जो अग्निर् अनामयत्वम, यानी स्रोतों की शुद्धि होती है, इंद्रियों का प्रसादन, लघुता आएगी, ऊर्जो अग्नि, अग्नि बढ़ जाती है, अनामयत्वम जो रोग है वो नाश हो जाएगा। प्राप्तिश्च हाईलाइट करना, विट पित्त कफ अनिला नाम, प्राप्ति किसकी होती है, सबसे पहले विट निकलता है, मतलब अभी हमने बोला था ना कि जो विरेचन है वो कब से काउंट करना स्टार्ट करना है, जब जो विट है उसके दो तीन वेग निकल जाए, तो पहले विट निकलता है, फिर पित्त, फिर कफ और लास्ट में अनिल, सम्यक विरिक्त से भवेत क्रमेण। फिर नेक्स्ट है हमारा अठारह नंबर श्लोक में विरेचन के अयोग में क्या होता है, स्याद श्लेष्म पित्त अनिल प्रकोप, यानी वात पित्त कफ तीनों दोष हैं जो उनका प्रकोप हुआ है इसमें। और लास्ट वर्ड है इसी श्लोक में प्रतिशाया, फिर तंद्रा तथा छर्दी अरोचकश्च वात अनुलोम्यम न च दुर्विरक्ते, वात का अनुलोमन नहीं होता अगर विरेचन हीन हुआ है तो प्रतिशाय हो जाता है और तीनों दोष प्रकोपित हो जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा नाइनटीन नंबर श्लोक में विरेचन के अतियोग के लक्षण बोले गए। <clears throat> कफास्त्र पित्त क्षय अनिलोत्था, यानी जो विरेचन है उसके अतियोग में क्या होगा, कफ, अस्त्र मतलब रक्त है हमारा, पित्त है, इनका क्षय हो जाएगा, और अनिलोत्था वात क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और सुप्ति अंगमर्द क्लम वेपनम, ये सब कंडीशन इनकी वजह से होंगी। निद्रा बल अभाव तमो प्रवेश को हाईलाइट कर लीजिए, तमो प्रवेश होगा, स उन्माद हिक्काश्च, तमो प्रवेश होता है, उन्माद हो जाएगा पेशेंट को और हिक्का हो जाएगा अगर विरेचन का अतियोग हुआ तो। तो अब हमने पढ़ लिया वमन और विरेचन, यानी वमन और विरेचन से शरीर की शुद्धि हो गई। उसके बाद क्या होता है, बीस नंबर श्लोक में देखिए, संसृष्ट भक्तम नवमे अहनि को आपने हाईलाइट किया, नवमे अहनि सर्पस्ततम, यानी नौवें दिन जब वमन और विरेचन से शरीर शुद्ध हो गया, संसर्जन क्रम आपने करा लिया, तो नौवें दिन क्या करना चाहिए, घृत पिलाना चाहिए पेशेंट को, और अनुवास्येद वा, या फिर अनुवासन बस्ती देनी चाहिए। तेल गात्रस्य ततो निरूहणम दद्यात्र्याहम अति न अति बुभुक्षताय। आप ये हाईलाइट कीजिए, न अति बुभुक्षताय। तो आपने निरूह वर्ड को हाईलाइट करना है और न अति बुभुक्षताय। फिर इसके तीसरे दिन जो अत्यधिक भूखा ना हो, तेल की मालिश करके उसकी बॉडी पर निरूह बस्ती उसको देनी चाहिए। तो वमन और विरेचन जो है उनसे नौवें दिन अनुवासन बस्ती देने का विधान है और अनुवासन बस्ती से तीसरे दिन निरूह बस्ती देने का विधान है, वो भी न अति बुभुक्षता है। वैसे हम निरूह बस्ती पेशेंट को खाली पेट देते हैं ना, मतलब उसने कुछ खाया ना हो ऐसा, लेकिन न अति बुभुक्षता है ऐसा नहीं है कि दो तीन दिन से कुछ नहीं खाया और फिर आप निरूह बस्ती दे रहे हैं उसको। ऐसा होता है कि पेशेंट को आपने जैसे सुबह खाना खिलाया है, फिर उसको शाम में आप निरूह बस्ती दे सकते हो, या फिर अगर पेशेंट ने शाम को या रात को खाना खाया था, सुबह वो उठा है, पच गया उसको खाना, तब आप दे सकते हो उसको जो बस्ती है हमारी, ठीक है। तो न अति बुभुक्षता है, भूखे दे, भूखे पेट देनी होती है, लेकिन न अति बुभुक्षता है। फिर नेक्स्ट देखिए आप 21 नंबर श्लोक है जो, उसमें आगे वाली लाइन है, नरस्ततो निश्चय अनुवासन हार्यो न अति अशितः स्याद अनुवासनीय, यानी जो अनुवासन के योग्य है उसको अत्यधिक भोजन न, न ही अति अशित, ज्यादा भोजन नहीं किया होना चाहिए। अनुवासन बस्ती आप पेशेंट को खाना खिला के देते हो, जब अनुवासन बस्ती देते हैं तो पेशेंट को हम खुद बोलते हैं कि वो खाना खा ले। खाना खाने के जब वो जैसे उसने खाना फिनिश किया उसके पांच मिनट बाद आप अनुवासन बस्ती दे देते हो उसको। लेकिन न अति अशित, अनुवासन बस्ती के लिए भी बोला कि ज्यादा खाना नहीं खाया होना चाहिए पेशेंट ने। तो याद रखिए न अति बुभुक्षताय निरूह बस्ती, न अति अशित, ये अनुवासन बस्ती के लिए कहा गया है। फिर ये जो अभी हमने बताया ये आप हिंदी में भी हाईलाइट कर सकते हैं। देखिए फर्स्ट लाइन लास्ट में नौवें दिन घृत पिलाना या अनुवासन बस्ती देना, तीसरे दिन अत्यधिक भूखा ना हो तो निरूह बस्ती। और देखिए नीचे की जो दो लाइन है उनमें लास्ट में अनुवासन करने योग्य पुरुष जो अत्यधिक भोजन न किया हो उसी दिन रात्रि में अनुवासन बस्ती उसको देनी चाहिए, ऐसा कहा गया है। नेक्स्ट है हमारा 22 नंबर श्लोक, 22 नंबर श्लोक में हाईलाइट कर लीजिए फर्स्ट लाइन, शीते बसंते च दीवा अनुवास्यो रात्रो शरद ग्रीष्म घनागमेषु। आता है ये क्वेश्चन बहुत बार। शीते बसंते च दीवा अनुवास्यो, दिन में आपने अनुवासन बस्ती किसको देनी है? शीते बसंते च, जब शीतल काल हो। शीतल कब? यानी शिशिर और हेमंत ऋतु दोनों और बसंत ऋतु, इनमें दिन में आपको अनुवासन बस्ती देनी चाहिए पेशेंट को। और रात्रो शरद ग्रीष्म घनागमेषु, शरद ऋतु में, ग्रीष्म ऋतु में, घनागमेषु, ठीक है, वर्षा ऋतु में आपने रात्रि में जो है वो अनुवासन बस्ती पेशेंट को देनी चाहिए।
नेक्स्ट उसके बाद हमारा आता है पच्चीस नंबर श्लोक ट्वेंटी फाइव। इसमें क्या बोला गया, एकम तथा त्रीन कफजे विकारे, कफज विकार में एक या तीन आप बस्ती देते हो अनुवासन। पित्तात्मके पंच तु सप्त वा अपि, यानी पित्तज विकारों में आप पांच या सात देते हो अनुवासन बस्ती। वात के नव, नवक और एकादश वा पुनर्, और वातज में नौ और ग्यारह आप देते हो। तो अनुवासन बस्ती आप साइड में हेडिंग डालिए, जो स्पेस बचा हुआ है ना इधर, इधर लिखिए अनुवासन, फिर लिखिए के पी और वी, कफ पित्त और वात, इस सीक्वेंस में हम पढ़ेंगे कफ पित्त और वात। कफ के आगे लिखिए वन कोमा थ्री, एक और तीन लिखा आपने। पित्त में पांच और सात और वात में नौ और ग्यारह, तो ऑड नंबर है देखिए सारे, एक तीन पांच सात नौ ग्यारह। तो ये इससे आपको अभी दोष कैसे याद रखने हैं, अब अनुवासन बस्ती है यानी स्नेह यूज हो रहा है, तो स्नेह सबसे ज्यादा वात के लिए अच्छा है, तो वात में ज्यादा बस्तियां दी जाएंगी अनुवासन वाली। तो वात में नौ और ग्यारह, पित्त में पांच और सात और कफ में एक और तीन। इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है ये। नेक्स्ट है हमारा छब्बीस नंबर श्लोक। छब्बीस नंबर श्लोक हिंदी में आप हाईलाइट कर लीजिए, बीएचयू में पूछा हुआ क्वेश्चन है, बहुत बार आता है। विरेचन देने के बाद सात दिन तक निरूह बस्ती का प्रयोग नहीं करना चाहिए, आपने हाईलाइट किया। कम से कम सात दिन का डिफरेंस होना चाहिए विरेचन और निरूह बस्ती के बीच में, ये पूछा जाता है। नेक्स्ट है हमारा सत्ताईस और अट्ठाईस नंबर श्लोक में निरूह बस्ती के गुण बताए। ये जो पेज है इसी पे बॉटम में हमारे बोला वस, वस्ती वय स्थापित्वा सुख आयु बल अग्नि मेधा स्वर वर्ण कृतः। फिर सर्व अर्थकारी, ये हाईलाइट कर लीजिए, सर्व अर्थकारी सभी कार्यों को करने वाली होती है। शिशु वृद्धा युना, जो बालक हैं, वृद्ध हैं, युवा अवस्था है, उन सब के लिए अच्छी है। निरत्य यानी कोई उपद्रव नहीं करती, कॉम्प्लिकेशन नहीं करती, सर्व गदाप सभी रोगों को नष्ट करती है। फिर नेक्स्ट लाइन में हाईलाइट करना, विट श्लेष्म पित्त अनिल मूत्र कर्षी, यानी जो विट है मल है, कफ है, पित्त है, वायु है और मूत्र, इनको निकालने वाली। दाढ़ वह दृढ़ता लाने वाली, शुक्र बल प्रदष्ट, शुक्र और बल को बढ़ाने वाली होती है। तो ये हमारी निरूह बस्ती के गुण बोले गए हैं। नेक्स्ट है हमारा अनुवासन बस्ती के गुण बोले गए। तो 29 नंबर श्लोक में आप सेकंड लाइन को हाईलाइट कर लीजिए। न तेल दान, तेलाद, तेल दानात परम अस्ति किंचित द्रव्य विशेषण समेरणार्थ है, यानी वात को हरने के लिए, वात में जो वेदना है उसको शांत करने के लिए तेल से बड़ा कोई भी द्रव्य नहीं होता, उससे बढ़कर कोई भी द्रव्य नहीं है।
ठीक है, क्यों? क्योंकि अपोजिट होता है ना वात के गुणों के। तो यहाँ लिखा स्नेहम रोक्षम, यानी जो रुक्ष गुण है वायु का उसको तेल का स्नेह गुण हर लेता है। लघुता गुरुत्वात, वात की लघुता को उसका गुरु गुण, और औष्ण्याद शैत्यम, और वात के शीत गुण को उसका उष्ण गुण पवनस्य हत्वा ऐसे हर लेता है, ऐसा बोला। थर्टी वन नंबर श्लोक में देखिए आप, थर्टी वन नंबर श्लोक की फर्स्ट लाइन को भी हाईलाइट कर लीजिए। मूले निषिक्तो ही यथा द्रुमम स्याद नीलछदः कोमल पल्लवाग्र्या, यानी जैसे बोलते हैं कि अब जो पेड़ है उसकी मूल में, जड़ में आप पानी डालते हैं, ऐसा तो नहीं होता ना कि पेड़ के ऊपर ऐसे आप पानी डालते हैं तो उससे न्यूट्रिशन मिलता है। जड़, जड़ जो होती है, रूट जहाँ पे है वहां पे आप पानी डालते हो पेड़ में, लेकिन वो जो पानी है उसकी वजह से पूरी पेड़ में न्यूट्रिशन जाता है ना, जो भी पत्तियां हैं वो सब क्या हो जाती हैं, बढ़ने लगती हैं, पेड़ बहुत बड़ा हो जाता है, फल फूल सब आते हैं, लेकिन आपने पानी कहाँ डाला था, जड़ में। तो उसी प्रकार ये अनुवासन बस्ती के लिए बोलते हैं कि अनुवासन बस्ती के सेवन से जो मनुष्य है वो वैसे ही स्वस्थ, महान और एक अनेक संतानों से युक्त हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा, यहाँ पे बोले गए हैं थर्टी थ्री नंबर श्लोक में, थर्टी थ्री नंबर श्लोक, बस्ती प्रयोग के योग्य रोग कौन से हैं? तो हिंदी में देखेंगे, आधमान हो अगर, मल में गांठ हो गई हो, मीन्स विग्रथिते पुरुषे, उदर में शूल हो और भोजन में अरुचि है, इस प्रकार के अन्य कोई भी रोग हैं जो उनमें बस्ती अच्छी होगी। नेक्स्ट है हमारा थर्टी फाइव नंबर श्लोक में देखिए, थर्टी फाइव नंबर श्लोक सेकेंड लाइन, तत्प्रत्यानिक औषध संप्रयुक्ताने को आपने हाईलाइट किया। तत्प्रत्यानिक औषध संप्रयुक्तानि मीन्स आप बस्ती के थ्रू क्या करते हो, प्रत्यनिक औषध आपने देनी होती है। जैसी पेशेंट की कंडीशन है, जैसी उसको व्याधि है, उसके अपोजिट ट्रीटमेंट करते हो। कैसे? जैसे अगर वो उष्णता से पीड़ित है तो शीतल द्रव्य से बस्ती दे दो, शीत से पीड़ित है तो उष्ण द्रव्यों से बस्ती देनी चाहिए। तो प्रत्यनिक औषध जो है वो यूज करनी चाहिए। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स नंबर श्लोक है हमारा, हाईलाइट कर लीजिए इसकी हेडिंग को, बृहण बस्ती का निषेध, यानी अनुवासन बस्ती किसको निषेध है। न बृहण्यान विधितः बस्तीन विशोधनीयेषु गदेषु वैद्य, यानी जो विशोधनीय रोग हैं जिनमें शोधन करना चाहिए उनमें बृहण का प्रयोग आप नहीं करते। नेक्स्ट लाइन में हाईलाइट कर लीजिए, कुष्ठ प्रमेह आदिषु मेदरेषु नरेषु। कुष्ठ है, प्रमेह है और मेद है बढ़ा हुआ है किसी व्यक्ति का, तो उनमें आप बृहण बस्ती नहीं देते हैं, ठीक है, यानी अनुवासन बस्ती की आप कह सकते हैं। तो ये तीन वर्ड, एक तो आपने या हाईलाइट किया फर्स्ट लाइन में विशोधनीयेषु गदेषु। नेक्स्ट लाइन में कुष्ठ, प्रमेह और मेदेशु, मेदज जो रोग हैं, मेद जिनमें बढ़ा हुआ है उनमें आप बृहण बस्ती नहीं देते। नेक्स्ट है हमारा थर्टी सेवन नंबर श्लोक, थर्टी सेवन, इसमें बोला गया निरूह बस्ती के निषेध कहाँ कहाँ पे हैं। तो क्षीण क्षतानाम न विशोधनिया, जो क्षीण क्षत वाले पेशेंट हैं, ठीक है, और शोषिणाम को आपने हाईलाइट किया, जो राज्यक्षमा के पेशेंट हैं वो। और नेक्स्ट लाइन में न मूर्छिता नाम न विशोधनिताम येषाम च दोषे निबद्धम आयु, क्षीण क्षत हैं जो, ठीक है, उनको शोष, राज्यक्षमा के पेशेंट को, जो मूर्छित हैं, वैसे तो अत्यंत दुर्बल हैं और न मूर्छित, मूर्छा से पीड़ित हैं, उनको भी आप निरूबस्ती नहीं देते। और जिनका वमन और विरेचन से शरीर की शुद्धि हो चुकी है, अभी अभी हुई है, तभी भी निरूबस्ती आप एक एकदम नहीं देते ना ऐसे। नेक्स्ट है थर्टी एट नंबर श्लोक में बस्ती की प्रधानता बोली गई है। शाखा गता कोष्ठ गताश्च रोगा मर्मो ऊर्ध्व सर्व अंग सर्व अवयवाश्च, यानी शाखागत कोई भी रोग है, कोष्ठगत रोग है, मर्म प्रदेश में होने वाले, शरीर के ऊर्ध्व या फिर सभी भागों में होने वाले कोई भी रोग हैं, ये संति तेषाम न ही कश्चिदो कश कश्चिद अन्यो वायु परम जन्मनि हेतुरस्ति, यानी वायु के अलावा कोई इनके जन्म का हेतु, इनकी उत्पत्ति का हेतु नहीं है। तो शाखागत या पूरी बॉडी में कोई भी होने वाले रोग हैं तो वायु तो उनका बेस होता ही होता है, यानी वायु उनकी उत्पत्ति में एक कारण है ही है। तो फिर उसके लिए क्या है, नेक्स्ट लाइन में देखिए आप थर्टी नाइन नंबर श्लोक में, सेकेंड लाइन थर्टी नाइन की, तस्य अतिवृद्धस्य शम्याय न अन्य बस्ती बिना भैषजम अस्ति किश्चिन। अब ये ऊपर बताया तो कि सभी प्रकार के रोग वातज ही होते हैं। फिर जो विट मल है, मूत्र है, पित्त है, ये इनका विक्षेप करना, इनको अलग करना या इनको मिलाना, ये सब वात की वजह से हो रहा है। तो वात के पहले तो कर्म बताए, बॉडी में क्या क्या इंपॉर्टेंट कर्म है उसके, ये बताने के बाद फिर बोला कि बड़ी, इस बढ़ी हुई वायु को शांत करने के लिए बस्ती किससे छोड़कर अन्य कोई औषध नहीं है। तस्मात् चिकित्सा अर्धम इति ब्रुवंती को आपने हाईलाइट किया, इसीलिए जो वैद्य है इसको अर्ध चिकित्सा बोलते हैं कि सारी चिकित्साएं एक तरफ और बस्ती एक तरफ, मतलब बस्ती को इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है। और कुछ तो चिकित्साम अपि बस्तिम एक, और कुछ लोग तो इसको सारी चिकित्सा ही बोलते हैं कि बस्ती हर डिजीज का ट्रीटमेंट है, ऐसे करके। तो अर्ध चिकित्सा भी बोला और संपूर्ण चिकित्सा भी।
नेक्स्ट है हमारा चालीस नंबर श्लोक में देखिए, नाभि प्रदेशम कटी पार्श्व कुक्षी गत्वा शकृत दोषचयम विलोढ्य। नेक्स्ट लाइन में सस्नेहम कायम सपुरुष दोष सम्यक सुखेनेति च य स बस्ती, यानी बस्ती बोलिए क्या होती है, परिभाषा कह लो। नाभि प्रदेश है जो कटी पार्श्व उदर इनमें जाती है बस्ती, पहले मल और दोषों को विलोडित करती है, मत देती है, अपने में विलीन करती है, शरीर का स्नेहन करती है, मल और दोषों के साथ फिर वापस आ जाती है, तो वो बस्ती कहलाती है। नेक्स्ट लाइन में हमारा 41 नंबर श्लोक की फर्स्ट लाइन को आपने हाईलाइट किया, प्रशिष्ट विण मूत्र समीरत्वम रुच्य अग्नि वृद्धि आश्य लाघवानी, यानी विण मूत्र समीरत्वम, ये परिशिष्ट यानी अच्छे रूप से प्रवृत्ति होती है इनकी, यानी कोई रुकावट नहीं होगी, रुचि बढ़ेगी उसकी खाने में, अग्नि वृद्धि, अग्नि बढ़ जाएगी, और आशय लाघवानी, जो आशय है मतलब पक्वाशय आदि आशय, उनमें लघुता आती है। रोगोपशांति, रोग शांत हो जाएगा, प्रकृष्टता स्वास्थ्य लाभ होता है उसको, और बलम च तत्स्यात्, शरीर के बल की वृद्धि होती है। तो सम्यक निरूह के लक्षण है ये। नेक्स्ट है निरूह के अयोग में क्या होगा, 42 नंबर श्लोक में स्याद स्याद रुकः शिरो हृदय गुद बस्ती लिंग शोफ को आपने हाईलाइट किया, यानी उसको रुक वेदना कहाँ पे होगी, शिरो हृदय और गुद, इन इन जगह पे उसको वेदना होगी। और बस्ती लिंग शोफ, उसको बस्ती में और लिंग में शोफ होगा यानी स्वेलिंग होगी। प्रतिशाय विकर्तिका को आपने हाईलाइट किया, प्रतिशाय होगा और विकर्तिका यानी गुदा में कैंची से काटने समान वेदना होती है, ये आपने हाईलाइट किया। नेक्स्ट हमारा आता है 43 में, आप हिंदी में देखिए, निरूह के अतियोग के लक्षण बोले गए तो बोलते हैं कि जो विरेचन के अतियोग के लक्षण है वो निरूह में भी उत्पन्न होते हैं ऐसा। फिर है अनुवासन के सम्यक लक्षण है, ये हम नहीं पढ़ेंगे, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सम्यक क्या होगा कि जो आपने अनुवासन बस्ती दी थी वो मल के साथ जो है वो गुदा से बाहर आ जाती है, इंद्रियां स्वस्थ हो जाएंगी उसकी, सब चीजें जो है उसको अच्छी लगेंगी, हल्कापन होगा, बल बढ़ जाएगा उस व्यक्ति का, ऐसा करके बोला। नेक्स्ट है 45 नंबर श्लोक में आप देखिए अनुवासन के अयोग का लक्षण, तो अधय शरीरो उदर वायु बाहु पृष्ठ पार्श्वेषु रुग रुक्ष खर च गात्रम, यानी अनुवासन के अयोग के लक्षण आप हिंदी में अगर देखेंगे तो पेशेंट है जो अगर सम्यक रूप से स्नेह उसका बाहर नहीं आया तो उसके आधा प्रदेश में, उदर में, बाहु, पृष्ठ और पार्श्व में पीड़ा होगी, रुक्षता होगी पूरे शरीर में और खुरदरापन होगा। वायु है, जो मल मूत्र है उनमें रुकावट होगी, ये असम्यक के लक्षण है। अनुवासन बस्ती के अति योग का लक्षण ये नीचे लिखा हुआ है ना, 45 नंबर श्लोक के नीचे एक लाइन है, हृलास समूह क्लम साद मूर्छा विकृतिका। तो ये अति योग का लक्षण है अनुवासन के, कि हरलास होगा पेशेंट को, मोह होगा, क्लम होगा, अंग साद होगा, मूर्छा होगी और विकृतिका होती है। नेक्स्ट है 46 नंबर श्लोक में अनुवासन के सम्यक योग की परिभाषा बोली। आप हिंदी में ही हाईलाइट कर लीजिए। अनुवासन बस्ती देने पर उसका तेल शरीर के, के अंदर तीन याम तक रहकर, तीन याम आपने हाईलाइट किया, तीन याम रहकर फिर निकलता है जब बॉडी से, इसका मतलब क्या है कि सम्यक अनुवासन हुआ है उसको। फिर 47 और 48 नंबर श्लोक में बस्तियों की विभिन्न संख्या के बारे में बात की गई है। तो आप यहीं साइड में एक चार्ट बना लीजिए। आपने चार्ट में क्या लिखना है, जो हमारे कॉलम्स होंगे वो कौन कौन से। सबसे पहले होगा बस्ती, बस्ती। नेक्स्ट कॉलम में होगा स्नेह, यानी स्नेह बस्ती, अनुवासन बस्ती, निरूह बस्ती और फिर स्नेह लिखना है आपने। मतलब स्नेह भी है तो एक अनुवासन का ही, तो थोड़ा डिफ्रेंशिएट करने के लिए एक बार। तो पहले आपने लिखा बस्ती, फिर उसके ही आगे कॉलम में स्नेह बस्ती, फिर अनुवासन बस्ती, निरूह बस्ती और फिर लास्ट में स्नेह बस्ती। तो जो पहला बस्ती वाला कॉलम है उसमें आप लिखिए कर्म, फिर उसके नीचे लिखिए काल और फिर योग। कर्म, काल और योग। संख्या के आधार पर हमारी बस्ती तीन प्रकार की, कर्म बस्ती, काल बस्ती और योग बस्ती। तो कर्म बस्ती में आप लिखिए स्नेह कितनी होती है, वन। पहले लिखिए स्नेह वन, अनुवासन बारह ट्वेल्व, निरूह ट्वेल्व और स्नेह लास्ट में पांच। तो आपने लिखा एक बारह बारह पांच ऐसे। पहले एक स्नेह बस्ती दी जाती है, फिर निरूह दी जाती है और फिर अनुवासन दी जाती है। तो निरूह और अनुवासन अल्टरनेटिवली बारह बारह दी जाती है। बारह आप अनुवासन दोगे, बारह निरूह, फिर अंत में पांच अनुवासन बस्ती या स्नेह बस्ती आप उसको देते हो। फिर आती है काल बस्ती की बात। तो काल में क्या होता है, एक स्नेह दी जाती है, लिखिए वन, फिर सिक्स सिक्स यानी अनुवासन और निरूह जो अल्टरनेटिवली देते हैं वो सिक्स और सिक्स दी जाती हैं। फिर लास्ट में तीन स्नेह बस्तियां, तीन।
वन सिक्स सिक्स थ्री ऐसे। फिर आती है योग बस्ती। योग बस्ती में आप देखिए पहले एक स्नेह दी जाती है, फिर तीन निरूह और अनुवासन अल्टरनेटिवली, तो वन थ्री थ्री वन ऐसे याद रखना है। कर्म में आपने लिखा एक बारह बारह पाँच, काल में एक छः छः तीन और योग में वन थ्री थ्री वन ऐसे करके। तो अगर आपसे अब क्वेश्चन पूछा जाए कि कर्म बस्तियां जो होती हैं वो टोटल कितनी होती हैं, तो तीस लिखिए थर्टी, कर्म के आगे आपने लिखा थर्टी, काल के आगे लिखा सोलह और योग के आगे लिखा आठ। तीस, सोलह और आठ ऐसे होती हैं। फिर आपको पूछे सपोज कि जो कर्म बस्ती है उसमें अनुवासन बस्तियां कितनी देते हैं, तो अनुवासन बस्ती एक स्नेह दिया है शुरू में, फिर बारह अनुवासन, फिर लास्ट में स्नेह भी दिए हैं, तो ये हमारी कितनी होगी आपको वो करना है इसमें, यानी अठारह टोटल अनुवासन बस्तियां देते हैं, बारह निरूह हैं। इसी तरह काल में आपको जो है वो दस अनुवासन बस्तियां देनी है, छह उसमें निरूह हैं। योग में आपको टोटल पांच अनुवासन देनी है, तीन निरूह हैं। इस तरीके से आपको देखना है कि क्वेश्चन क्या पूछा गया आपसे, कि आपको टोटल डेज पूछे गए कर्म या काल या योग बस्ती के, या फिर निरूह ही अकेली पूछी गई है, या फिर अनुवासन पूछा गया है। नेक्स्ट उसके बाद हमारा आता है फोर्टी नाइन नंबर श्लोक। फोर्टी नाइन नंबर श्लोक में हिंदी में आप देखिए निरूह बस्ती का प्रयोग, तो वात पित्त कफ प्रकृति वाले पुरुषों को तीन पांच चार छह अनुवासन बस्ती देकर शोथ और विशुद्धि के लिए निरूह बस्ती देनी है। उसके बाद आता है हमारा पचास नंबर श्लोक शिरोविरेचन के लिए क्या बोला, अनुवासन और निरूह बस्ती से जिन व्यक्तियों के शरीर की शुद्धि हो गई उन व्यक्तियों को सिरो प्रदेश पर स्वेदन की जगह आप काट दीजिए, स्वेदन की जगह लिखिए स्नेहन। पहले सिर प्रदेश पर स्नेहन कराकर हाथ के तलवे को गर्म करके सिर पर स्वेदन करना चाहिए, तो पहले स्नेहन फिर स्वेदन। इसके बाद वात पित्त कफ इन दोषों के तीन प्रकार से उत्तम मध्यम और हीन जो पहले उनको देखकर उत्तम दोष हैं अगर तो तीन बार, मध्यम दोष हैं तो दो बार और हीन दोष हैं तो एक बार से आपको पेशेंट को देना चाहिए। फिर सम्यक अयोग और अतियोग के क्या क्या लक्षण आते हैं, तो इक्यावन नंबर जो श्लोक लिखा सम्यक के हैं, पहली लाइन जो है वो सम्यक की, मतलब उर शिरो लाघवता, इन इंद्रियां उसकी शुद्ध हो जाएंगी, श्रोत शुद्ध हो जाएंगे, ये सम्यक की। फिर है अयोग की लाइन है, गलोपलेप शिरो गुरुत्वम, उपलेप सा लगता है जैसे कफ भरा हुआ है अंदर गले में, शिरो गुरुत्वम सिर में भारीपन, निष्ठी वो बार बार पेशेंट स्पिट करता है, थूकता है, च अपि अधय दुर्विरिक्त है। फिर उसके बाद अतियोग की लाइन करके लिखी हुई है, शिरो अक्षी शंख श्रवण अरति, इन इन जगह पे वेदना होगी पेशेंट को। तोदाव अत्य अर्थम, ज्यादा शुद्धि होगी तो तोद होगा। और तिमिरम च पश्ये, तिमिर को आपने हाईलाइट किया, तिमिर व्याधि जो हमारा शिरोविरेचन है उसके अतियोग का लक्षण है। नेक्स्ट है हमारा 53 नंबर जो श्लोक लिखा है ना, इसके नीचे एक लाइन दी गई है, सातवें प्रश्न का उत्तर, ऐसे हेडिंग है इसकी। कालस्तु वस्ति आदिषु याति यावस्तावंत भवेद द्विपरिहार काल को आपने हाईलाइट किया, द्विपरिहार काल है। तो जितना टाइम आपको बस्ती आदि कर्म उसको पेशेंट को देने में लगा, उससे दुगने समय तक जो है वो परिहार काल होता है। मतलब जो पथ्य पथ्य करते हैं, मतलब पथ्य का पालन करना, पथ्य का त्याग करना, तो ये परिहार काल दुगना होना चाहिए। जितने भी दिन तक आपने उसको पंचकर्म दिया उससे दुगने काल तक उसको अपथ्य आदि का परिहार करना चाहिए, त्याग करना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा 55 नंबर श्लोक। 55 नंबर श्लोक में नववें और ग्यारहवें प्रश्न का उत्तर, यानी इसमें अब नौवें और ग्यारहवां प्रश्न जो पूछा था उसका आंसर क्या बोला गया, बस्ती नेत्र के मार्ग के बंद हो जाने से, विषम रूप से नेत्र को गुदा में लगाने से, अर्श, कफ या मल के द्वारा गुद मार्ग के रुकावट से बस्ती अंदर प्रवेश नहीं हो पाती न। यानी क्वेश्चन क्या पूछा होगा कि बस्ती अंदर प्रविष्ट क्यों नहीं होती और या फिर सुखपूर्वक बाहर क्यों नहीं निकलती, तो इन इन रीजन की वजह से बता दिया। अगर आपने गुदा में नेत्र अच्छे से नहीं लगाया है, अर्श है, कफ भरा हुआ है अंदर, मल भरा हुआ है, तो भी बाहर नहीं आएगा, या ना तो प्रविष्ट होगा और प्रविष्ट हो भी गया तो वापस नहीं आएगा, ये रीजन बताए। नेक्स्ट है 56 नंबर श्लोक में दसवें प्रश्न का उत्तर, मल, वात, मूत्र इनके वेग उपस्थित होने पर यदि बस्ती दी जाए तो वह तत्काल बाहर आ जाती है। क्या क्वेश्चन पूछा होगा कि बस्ती जल्दी बाहर क्यों आ जाती है, तो इन इन कारणों की वजह से। तो इसीलिए बोलते हैं जब बस्ती आप पेशेंट को देते हैं तो उससे पूछा जाता है कि जो वे मतलब उसको कैसे मल या मूत्र ऐसे कुछ वेग तो नहीं लग रहा, तो पहले उसके ब्लैडर को एम्प्टी करके या फिर उसके मल को निकाल के तब आपको बस्ती देनी है, क्योंकि जब आपने बस्ती दी और तब पेशेंट को ऐसे हुआ तो सारी बस्ती वापस आ जाएगी, कोई काम नहीं करती वो फिर बॉडी में। तो इस तरीके से हमारे जो है वो क्वेश्चन सारे कंप्लीट होते हैं, यानी फर्स्ट चैप्टर। आप 60 नंबर श्लोक में देखिए, प्रश्नान इमान द्वादश, यानी 12 प्रश्न इस चैप्टर में पूछे गए, तो 12 क्वेश्चन है जो उसका आंसर यहाँ पे दिया गया है। तो ये फर्स्ट चैप्टर है हमारा सिद्धि स्थान का कंप्लीट होता है।